Aadinath भगवान की। परम पूज्य श्रवण कुल तिलक संत शिरोमणि आचार्य भगवान श्री विद्यासागर जी महाराज की। परम पूज्य गुणायतन प्रणेता प्रखर वक्ता भावना योग प्रवर्तक गुरुवर श्री Pramansagarji Maharaj की। समस्त मुनि संघ की। शंका समाधान के आज के इस सत्र में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। इससे पूर्व कि हम आज के इस सत्र को प्रारंभ करें, चलते हैं पूज्य गुरुदेव के चरणों में, अर्पित करते हैं अपनी प्रणत प्रणति इस भाव से कि हमारे जीवन की भी हो सके समुन्नति। सभी लोग हाथ जोड़ेंगे, मस्तक झुकाएंगे और मेरे साथ बोलेंगे, हे गुरुदेव नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। बंधुओं, जैसा कि आप सभी को विदित है कि सिद्ध क्षेत्र सिद्ध भूमि सम्मेत शिखर जी पर परम पूज्य गुरुदेव की पावन प्रेरणा से गुणायतन तीर्थ निर्मीयमान है और वह एक सामान्य तीर्थ नहीं अपितु स्वर्णिम इतिहास की रचना होने जा रही है और लोग प्रतिदिन उत्साहित होकर उससे जुड़ के अपने जीवन को धन्य कर रहे हैं। आज भी कुछ लोग गुणायतन से संबद्ध हुए हैं, मैं उनके नामों की उद्घोषणा करूंगा और अपेक्षा रखूंगा कि आप उनकी उदारता की करतल ध्वनियों से अनु-, अनु-, अनुमोदना अवश्य करेंगे। निर्माण निधि के रूप में गुणायतन से संबद्ध हुए हैं अतुल कुमार रिंकी जैन, यश जैन, सक्षम जैन गुड़गांव से, आकाश जैन सुपुत्र अरविंद कुमार जैन दिल्ली से, राजेंद्र डी कागवाड़ जैन, श्रीमती शैला आर कागवाड़ जैन बेलगावी से एवं श्रीमती प्रेमलता जैन बेंगलोर से। सभी लोग करतल ध्वनियों से इनकी अनुमोदना करें। निर्माण मित्र के रूप में गुणायतन से संबद्ध हुए हैं श्री मुकेश कुमार सविता जैन, सौरभ शरद सोनम आदिगम जैन सपरिवार। सभी लोग करतल ध्वनियों से अनुमोदना करें बंधुओं। और निर्माण, अ, सूत्रधार के रूप में आज गुणायतन से संबद्ध हो रहे हैं श्रीमती रेखा जैन धर्मपत्नी, अनिल कुमार जैन शैली अर्पित हर्षित जैन प्रयागराज से, श्री आशीष जैन सुपुत्र राजेंद्र कुमार जैन वर्जीनिया यूएसए से, श्रीमती उषा जैन धर्मपत्नी डॉक्टर डी के जैन ऋषि रितिका ऋचा आरव जैन इंदौर से,
वो पर्ची।
श्री निर्मल पाट, अ, श्री निर्मल चंद मालती जैन आशीष स्वीटी जी अभि-, अभिषेक राखी जी नितिन सोनाली जैन पाटनी, पाटन जबलपुर से। एवं सूत्रधार के रूप में ही कोरबा से सम-, सम-, संबद्ध हो रहे हैं नेमीचंद जैन, श्रीमती मीना जैन, विनीत जैन, अपूर्व प्रतिष्ठा दिवित जैन कोरबा से और बेंगलोर से। अ, स्तंभ के रूप में गुणायतन संबद्ध हो रहे हैं स्वर्गीय प्रोफेसर डॉक्टर शेखर चंद्र जैन, श्रीमती आशा जैन की स्मृति में doctor Rakesh Asha Jain, doctor Ashish Niti Jain, doctor Nishant, doctor Julie, doctor Nisarg, doctor Ayushi Deepesh Kinjal Jain Ahmedabad से एवं निर्माण सारथी के रूप में आज गुणायतन से संबद्ध होने का सौभाग्य प्राप्त कर रहे हैं राजमल जी, पारसमल जी, पुनीत जी, अयांश पाटनी गुवाहाटी असम से, श्रीमती निर्मला देवी ठोलिया धर्मपत्नी स्वर्गीय नेम कुमार जी ठोलिया, मातेश्वर श्री अनिल कुमार जी ठोलिया जयपुर से, श्रीमती सीमा संजय सरावगी, शैलजा श्रेयांश सरावगी शिलोंग से। सभी लोग करतल ध्वनियों से इनकी उदारता की अनुमोदना करें। बंधुओं
इसका दोबारा बोल दो, कोरबा वाला।
बंधुओं सूत्रधार के रूप में कोरबा से आज गुणायतन संबद्ध होने का सौभाग्य प्राप्त कर रहे हैं नेमीचंद जैन, श्रीमती मीना जैन एवं उनके पुत्र, पुत, पुत्री और जमाई विनीत जैन, अपूर्व प्रतिष्ठा दिवित जैन बेंगलोर से सूत्रधार के रूप में आज गुणायतन संबद्ध हो रहे हैं। सभी लोग करतल ध्वनि से उनकी उदारता की अनुमोदना करें। आज यहाँ पर बहुसंख्या में अंबिकापुर समाज उपस्थित हुआ है। मैं चाहूंगा कि वे अपने स्थान पर खड़े हो जाएं और पूज्य गुरुदेव के चरणों में उनका एक प्रतिनिधि अपना भाव प्रकाशित करे। और इसके बाद प्रथम प्रश्न के लिए मैं आवाज दे रहा हूं राहुल जी अंबिकापुर से।
वहीं दे।
नमस्ते महाराज जी।
हम्म, बोलो।
नमस्ते महाराज जी। अंबिकापुर जैन समाज महाराज श्री को अंबिकापुर पधारने हेतु निवेदन करती है। मेरा पहला क्वेश्चन यह है जो अनूप कुमार जैन, अनूप कुमार जैन भोपाल से भेजा है। गुरुजी भगवान थे, आज सबके मन में कि काश गुरुजी के दर्शन, अंतिम दर्शन कर लेते, पर सूचना के बाद दूरी के कारण अनूप जैन एवं ग्राम पूजन पुण्य दल जो आपके द्वारा बनाया गया है। मेरा प्रश्न यह है कि गुरुजी के पासक देह को थोड़ी अतिरिक्त समय के लिए आए, एक दिन के लिए नहीं रखा जा सकता था क्या? एक आगम के आगम के अनुरूप नहीं है? यह हमारा क्वेश्चन।
देखो, ऐसा है कि ऐसा कहा जाता है कि प्राण निकलने के बाद शरीर में प्रति समय असंख्यात जीवों की उत्पत्ति होती, उतने जीवों की उत्पत्ति होती। भावनाएं तो लोगों की बहुत है। अगर ऐसी कोई टेक्निक हो कि उस पार्थिव शरीर को स्थायी रूप से रखा जाए तो फिर अंतिम संस्कार की ज़रूरत नहीं। ऐसी कोई व्यवस्थाएं नहीं है, इसलिए जो परंपरागत व्यवस्था है उसमें संतोष करना चाहिए। जितने लोग पहुंच पाए पहुंच पाए, आंखें बंद करके तो हर कोई पहुंच सकता है। और आज के संचार माध्यम के युग में तो लोग घर बैठे टीवी के माध्यम से देखें, जितना देख पाए उतने में हम लोगों को संतोष करना चाहिए। ये आगम के अनुकूल नहीं है कि बहुत लंबे समय तक उनको रोका जा सके।
नमस्ते महाराज, नमस्ते।
राहुल जी अपना प्रश्न प्रस्तुत करेंगे और आपके बाद तैयार रहेंगे मधुलता जैन विज्ञानपुर से।
राहुल कौन दीजिए।
नमस्ते महाराज, मैं राहुल जैन अंबिकापुर, मेरी पत्नी धर्मपत्नी रीनू जैन, मेरी दो बेटियां हैं, कृतिका जैन और कनिष्का जैन।
सवाल करिए।
सवाल सवाल महाराज जी ये है कि आ, मैं जैन धर्म का हूँ या कोई हिंदू धर्म का होता है, कोई सिख धर्म का होता है, कोई मुसलमान धर्म का होता है, कोई क्रिश्चियन धर्म का होता है, अधिकांशतः देखा जाता है कि वो केवल अपने धर्म की श्रेष्ठता को ही बताता है और अपनी श्रेष्ठता बताने, अपने धर्म की श्रेष्ठता बताने के चक्कर में वो दूसरे धर्म के अवगुण को ज़्यादा बताता है। तो मेरा ये कहना है कि जब मनुष्य को अपने धर्म का ही पूरा ज्ञान नहीं है तो अपने धर्म को धर्म को श्रेष्ठता बताने के लिए क्या दूसरे धर्म के अवगुण को या कमी को बताना उचित है या अनुचित है? कृपया मार्गदर्शन देवें।
देखिए, व्यक्ति को कोई भी है स्वधर्म के प्रति श्रद्धा रखे, उसमें दृढ़ता रखे, उसके गुणों का बखान करे, पर किसी की निंदा करना ठीक बात नहीं। धर्म किसी की निंदा नहीं सिखाता। हम अपनी बात को अच्छे से कहें, हर व्यक्ति के हृदय में अलग-अलग श्रद्धा होती है और अपनी अपनी श्रद्धा के अनुरूप लोग अपनी धार्मिक भावनाओं को फैलाते भी हैं। तो श्रद्धा रखना और बात है, लेकिन उस श्रद्धा के साथ दूसरों की आलोचना कर, आलोचना करना अच्छी बात नहीं।
धन्यवाद।
हम्म,
मधुलता जैन विज्ञानपुर से अपना प्रश्न प्रस्तुत करेंगे और आपके बाद तैयार रहेंगे नयन जी श्री प्रमाण सागर सेवा संघ से।
एक मिनट, हाँ,
हे गुरुवर नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। हे गुरुवर, मेरा प्रश्न ये है कि हम दिन रात गृहस्थ जीवन के कार्यक्रम में लगे रहते हैं, सुबह से शाम हो जाती, शाम से रात हो जाती है और समय समय पर पूजन पाठ भी करते हैं, लेकिन मेरा मन जो है वो विचलित हो जाता है। जैसे मैं जाप देती हूँ तो मेरा दिमाग हट जाता है, मैं पूजन करती हूँ तो कुछ देर को कहीं ना कहीं दिमाग ये चला जाता है। बस मेरी आपसे ये प्रार्थना है कि मुझे कुछ ऐसा उपाय बताएं कि मैं गृहस्थ जीवन में रह करके विरक्ति की ओर आगे बढ़ूं और जब मेरी अंतिम सांस निकले तो मेरे गुरुवर का चेहरा मेरी आंखों के सामने हो। बस ईश्वर से आपसे मेरी यही प्रार्थना है कि मेरी जिज्ञासा का समाधान।
बस इसके लिए दो काम करिए, स्वाध्याय और स्वात्म चिंतन, ये दोनों का अभ्यास बढ़ा दीजिए, स्थिरता अपने आप आएगी।
जी।
आगे
नयन जी अपनी पूरी टीम के साथ और आपके बाद तैयार रहेंगे राजेश जी जैन अंबिकापुर से।
परम पूज्य गुरुदेव के चरणों में बारंबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। गुरुदेव, आज आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आचार्य भगवान विद्यासागर जी महामुनि राज के विनयांजलि के उपरांत एक उल्लेख लिखा हुआ है जो भारत भर में प्रकाशित किया गया है और कम से कम सभी भाषाओं में प्रकाशित किया गया है, जिसको पढ़कर हम सभी लोगों को इतना हर्ष हुआ, इतना गदगद हुआ कि बता नहीं सकते। महाराज जी, जब वो उल्लेख आपने पढ़ा तो आपको कैसा लगा? नमोस्तु महाराज जी।
निश्चित आज सुबह सुबह मोदी जी के द्वारा लिखित लेख जब मेरी दृष्टि में आया तो मेरी पहली प्रतिक्रिया ये रही कि मोदी जी ने आचार्य गुरुदेव को हम लोगों से भी ज़्यादा अच्छा समझा है।
ये उनकी जो शब्द हैं, उनकी जो बोल है, उसकी गहराई से ध्वनित होता है। हम लोगों ने तो उन्हें अपने एक आदर्श गुरु के रूप में ही स्वीकारा, लेकिन मोदी जी ने जिस दृष्टि से गुरुदेव को देखा और रेखांकित किया है, वो गुरुदेव के व्यक्तित्व को सार्वजनीन बना दिया है। एक देश के माननीय प्रधानमंत्री अगर कोई लेख लिख रहे हैं तो ये कोई साधारण घटना नहीं है, किसी से प्रेरित होकर नहीं, ये उनके हृदय की पुकार है, अंतस की अभिव्यक्ति है, और ये अभिव्यक्ति तभी है जब उनके हृदय में गुरुदेव विराजमान है। उन्होंने गुरुदेव को अपने हृदय में विराजमान कर लिया। अब मुझे लगा कि वो किस हद तक प्रभावित थे। मैं तो ये कहता हूँ कि इस लेख ने और इससे दो एक दिन पहले जो मोदी जी के उद्गार थे, उस उद्गार ने यह प्रमाणित कर दिया कि आचार्य गुरुदेव के करोड़ों भक्तों में मोदी जी सिरमौर थे। भारत का प्रधानमंत्री आचार्य विद्यासागर महाराज का परम भक्त, ये कोई साधारण बात नहीं है, ये हम सबके लिए बहुत गौरव की बात है। और हमें मोदी जी के इस कृत्य की सराहना करते हुए उन्हें लिखना चाहिए कि आपने जो लेख लिखा उससे हम सब अभिभूत हैं और हमें ऐसे प्रधानमंत्री पर गर्व है। ये होना चाहिए। सारे देश के लोगों को ये संदेश दो। अभी कल मैंने चर्चा में कही थी, कहीं से बात आई थी कि भारत रत्न आदि के अलंकरण से आचार्य श्री को नवाजा जाए। आज उस लेख को पढ़ने के बाद मुझे लगा कि अब मोदी जी से कुछ मांगने की ज़रूरत ही नहीं है, उन्हें कुछ कहने की आवश्यकता नहीं है, उन्हें जो करना है करे, क्योंकि वो हमारे ही गुरु नहीं, उनके भी गुरु हैं और वो खुद ही करेंगे। लेकिन निश्चित मैं उस आलेख को पढ़कर बड़ा अभिभूत हूँ, मन में बड़ी प्रसन्नता है। और उसने आचार्य, उस लेख ने आचार्य महाराज के हिमालयीन महाव्यक्तित्व को बहुत अच्छे से रेखांकित किया है। मैं इस कृत्य की भूरी भूरी सराहना करता हूँ और आप सबसे कहता हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी के इस कृत्य की आप सभी सराहना करें।
नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी।
राजेश जी जैन अंबिकापुर से, और आपकी बात तैयार रहेंगी अकुल जैन अंबिकापुर से।
महाराज जी के श्री चरणों में नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज, हमारी जो भावी पीढ़ी के जो बच्चे हैं वो धर्म से बहुत विमुख होते जा रहे हैं। हम ऐसा कैसा उपाय करें कि वो धर्म की ओर मुड़ जावे?
कल ही इसका उत्तर दिया, परसों। आगे बढ़ो।
काकुल जी उपस्थित होंगे और आपके बाद तैयार रहेंगे माणिक चंद्र जैन अंबिकापुर से।
महाराज महाराज जी नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज जी आयु बंद होने पर कभी छूटता है या नहीं?
एक बार आयु बंध जाए तो आयु बदलती नहीं, उसे भोगना ही पड़ता है। हम्म।
नमोस्तु।
नमोस्तु महाराज जी, इच्छामि महाराज जी। महाराज जी, मेरा ये प्रश्न है कि जैसे मैं बार बार बोलती हूँ कि भगवान मेरा ये काम हो जाए तो मैं ये दान दूंगी, तो वो मेरा दान पुण्य में होता है या मतलब देती हूँ दान तो हो जाता है, चाहे हो चाहे वो काम ना हो।
दो चीजें, एक मन्नत और एक संकल्प। मन्नत अच्छी चीज नहीं है। भगवान से प्रार्थना करो, हे भगवान मेरा ये काम करा दो, हम आपको ये देंगे, ये मन्नत है। और एक संकल्प है, मेरा जिस दिन ये कार्य पूरा होगा उस दिन उस कार्य के पूर्णता की खुशी में हम ये करेंगे। मन्नत सदोष है, संकल्प सिद्धि का आधार है। इसलिए संकल्प लेने में कोई बुराई नहीं, पर मन्नतें मनाना ठीक नहीं।
माणिक चंद्र जी और आपके बाद तैयार रहेंगे आदित्य जैन विश्रामपुर से।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु नमोस्तु। क्षुल्लक जी को इच्छामि इच्छामि। गुरुदेव, मेरी शंका ये है कि जैसे हम लोग बोलते हैं कि किसी से आ, कोई बातचीत हो जाए या लड़ाई झगड़ा कुछ हो जाए किसी प्रकार का, छः महीने तक उससे बात मत करो तो कर्म बंद हो जाता है। तो जैसे अब सामने वाले को हम बार बार मान लो जय जिनेन्द्र कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं उससे बोलने की, और वो सामने वाला नहीं चाह रहा है बोलने के लिए, उस स्थिति में क्या कर्म बंद होगा?
आपके मन में द्वेष है तो कर्मबद्ध होगा, और द्वेष नहीं है तो नहीं होगा। नहीं चाह रहा तो मत बोलो। सुरक्षित दूरी रखना बुराई नहीं है, लेकिन मन में द्वेष रखना बुराई है।
नमोस्तु भगवान, नमोस्तु नमोस्तु।
आदित्य जी उपस्थित होंगे और आपके बाद तैयार रहेंगे रचना जैन अंबिकापुर से।
ओ
महाराज श्री के श्री चरणों में बारंबार नमोस्तु। क्षुल्लक महाराज के श्री चरणों में बारंबार इच्छामि। महाराज श्री, मेरा ये प्रश्न है कि जब भी हम लोगों के सामने धर्म की बात करते हैं तो लोग जैन धर्म को तो मानते हैं, लेकिन जैन धर्म के अंदर जो बातें कही गई हैं उनको नहीं मानते हैं या मानने से कतराते हैं। इसका एक उदाहरण है महाराज जी जैन भूगोल, जिसमें जम्बू द्वीप में दो सूर्य और दो चांद की बात होती है, लेकिन जब भी मैंने ये चीज़ें लोगों के सामने रखने का प्रयास किया तो लोगों को ये चीज़ें मजाक लगी। तो महाराज श्री ऐसा क्या करें कि लोगों का दृढ़ विश्वास हो जैन धर्म पर और उनकी बातों पर?
देखिए, शास्त्रों में बहुत सारी बातें जो लिखी जाती है वो अलग-अलग दृष्टियों से लिखी जाती है।
और हमें सब बातें सबके बीच रखने की बात नहीं है। जैन धर्म के मूलभूत सिद्धांतों को हम समझें और जब भी हम किसी से बात करें तो जैन धर्म के मूलभूत सिद्धांतों से करें। जहाँ तक सूरज चांद की भूगोल और खगोल की बात है, ये अपनी जगह है। इस विषय में मैंने अनेक बार प्रकाश डाला है, क्योंकि हम जहाँ रह रहे हैं वो अशाश्वत पृथ्वी और हमारे शास्त्रों में जो लिखा है वो शाश्वत पृथ्वी है। तो इस धरती में और हमारे शास्त्रों में जो वर्णन है इनमें बहुत भिन्नता है। हम दोनों को मिलाएंगे तो कभी तुलना नहीं कर पाएंगे। तो जो प्रत्यक्ष चीज़ें हैं उन्हें हम विज्ञान से जोड़ें और जो हमारे जीवन निर्माण की बातें हैं, जीवन मूल्यों की बातें, आत्मकल्याण की बातें, उसे हम धर्म से जोड़ें तो ही हमारे लिए ज़्यादा सार्थक होगा।
नमोस्तु महाराज।
रचना जी अंबिकापुर से और आपके बाद तैयार रहेंगे तापस जी।
महाराज जी के चरणों में त्रै बार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। क्षुल्लक जी के चरणों में इच्छामि इच्छामि इच्छामि। महाराज जी मेरा मेरी जिज्ञासा यह है कि स्त्री है क्या?
स्त्री पर्याय में रह करके सम्यक दर्शन क्या महाव्रत तक प्राप्त हो सकता है? जरूर हो सकता है। चलिए
नमस्ते।
तापस जी और आपके बाद तैयार रहेंगे अर्चना असित जी बैनाड़ा।
गुरु जी के चरणों में तीवार नमस्तु, क्षुल्लक महाराज जी को इच्छा में भैया जी को वंदना। महाराज श्री मेरा शंका यही है कि बड़ापन एक वो गुण है जो पद से नहीं संस्कार से प्राप्त होती है। तो गुरु जी मेरा कहना यही है कि जब कोई ऊंचा पद में चले जाते हैं तो उनका घमंड से घमंड कुछ हो जाता है और उससे उनका संस्कार का भूल जाता है। तो गुरु जी ऐसा क्यों और इससे कैसे बचे? कृपया
देखिए, बहुत अच्छा सवाल है। बड़प्पन का संबंध उच्च पद से नहीं है, संस्कारों से। मैं तो एक ही बात कहूँगा एक लाइन में, बड़ा वो नहीं जिसका बड़ा ठाट है, बड़ा वह है जिसके पास जाने वाला आदमी अपने आप को छोटा महसूस न करे, जिसके पास जाने के बाद सामने वाला अपने आप को छोटा महसूस न करे। अगर तुम अपने बड़प्पन को सही अर्थों में जीना चाहते हो तो तुम्हें ये दिखना चाहिए कि तुम्हारे पास आने वाला हर व्यक्ति ऐसा लगे जैसे उसे स्नेह और सम्मान मिल रहा है। यही बड़प्पन है। अभिमान की अकड़ हमारे जीवन के व्यक्तित्व को कुंठित करती है, लेकिन जिनके व्यक्तित्व में वास्तविक बड़प्पन होता है वो सबका ध्यान करता है, सबको लेकर चलता है।
नमस्ते।
अर्चना असित जी बैनाड़ा और आपके बाद तैयार रहेंगे एन एस मौर्य, जो आदर्श उच्च माध्यमिक विद्यालय फुलेता चौक के प्राचार्य हैं।
नमोस्तु महाराज जी, इच्छामि महाराज जी। महाराज जी, आपने एक बार कहा था कि आचार्य गुरु महाराज ने कहा है कि गुरु के प्रति भक्ति होनी चाहिए, ना कि राग।
हम्म, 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 हम्म।
लेकिन हम लोग को कैसे पता चले कि हम लोग राग कर रहे हैं कि भक्ति कर रहे हैं? फिर राग, प्रशस्त राग भी तो अच्छी ही होती है भगवान और गुरु के प्रति।
मैंने अपनी बात जो कही थी उसे पुनः सुधार रहा हूँ। गुरु के प्रति भक्ति रखो, मोह नहीं। राग तो भक्ति है, भक्ति में राग है।
हाँ,
गुरु का राग संसार का राग मिटाता है, पर मोह, ये गुरुदेव ने ही कहा था मुझसे एक बार मैं जब संघ में था तो गुरुदेव की भैया वृत्ति किए बिना नहीं सोता था।
लेकिन मोह तो होता ही है।
कभी कभी अगर हो जाए तो रात में उठ के करता था। तो एक दिन गुरुदेव ने किसी संदर्भ में कहा कि गुरु के प्रति भक्ति होनी चाहिए, मोह नहीं। और ये बात सही है, मोह और भक्ति में बड़ा अंतर है। भाव विशुद्ध युक्त अनुराग भक्ति है जो रोम रोम को समर्पित करने के लिए प्रेरित करती, लेकिन मोह उनके, उनको, उनके अभाव में नहीं रह पाना, उनके बिछोह में पागल हो जाना, उनके अभाव में नहीं रह पाना, ये सब मोह है।
लेकिन पता नहीं चलता है ना।
तो हमें मोह नहीं, भक्ति रखनी चाहिए, चाहे उनका सद्भाव हो या सद्भाव, भक्ति हमेशा कायम रहनी चाहिए।
नमस्ते महाराज जी।
हम्म।
एन एस मौर्य, प्राचार्य, आदर्श उच्च माध्यमिक विद्यालय फुलेरा चौक, जहाँ आज पूज्य गुरुदेव का रात्रि प्रवास हो रहा है।
बस बस। हम्म।
सर जी नमस्ते।
हम्म। हम्म।
सर वैसे तो सत्संग मैं करते रहता हूँ, लेकिन हमको अपना शंका समाधान के लिए दो बातों पर बात करना है, दो विषयों पर। एक ये कि <clears throat> पाप और पुण्य क्या है, दूसरा ये कि कुछ मेरा कार्य ऐसा है कि हमसे सभी लोग खुश कैसे रहें,
बहुत अच्छा।
यही हमारा प्रश्न है।
देखिए, पाप और पुण्य क्या है? आप अगर कोई अच्छा काम करें, मन में कैसा आता है?
अच्छा भाव जागृत होता है,
बस यही पुण्य है। और कोई बुरा काम करे, किसी को गाली दे, मारे पीटे, तो कैसा भाव होता है?
अपने आप को स्वयं में खराब लगता है।
तो यही पाप भाव है। तो मन का दुर्भाव पाप है, मन का सद्भाव पुण्य है। ये अंतरंग की बात है। बाहर में जो हमारी अनुकूलताएं हैं वो पुण्य का फल है, और जितनी विपत्तियां वो पाप का फल है। समझ गए? आपने पूछा मैं सबको संतुष्ट कैसे रखूं, जो आपका कार्य है।
जी।
कोशिश करना चाहिए। हमारे शास्त्रों में आचार्य के गुणों में एक शब्द आता है, गणस्य संतुष्टि करान, जो सबको संतुष्ट करे। तो हमें चाहिए कि हम सबका ध्यान रखें और खुद पहले संतुष्ट हो तो बाद में सब संतुष्ट हो सकते हैं। अगर बड़े छोटों का ख्याल रखने लगे और उन्हें थोड़ा श्रेय देना शुरू कर दे तो सबको संतुष्टि मिल सकती है। आज के इस सत्र को चूँकि व्यवस्थाएं ठीक नहीं है, मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ। बोलिए अहिंसा परमो धर्म की जय।
धर्म।
ओम।